हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास टेंथ का chapter metals and non metals. तो यहाँ पर ना हमें मेटल नॉन मेटल को समझना है, तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे पास प्रेजेंट होती है हमारी पीरियोडिक टेबल, जिसमें कि 118 एलिमेंट्स होते हैं। उन एलिमेंट्स में से कुछ हमारे पास metals हैं, कुछ हमारे पास non metals हैं और कुछ मेटलॉइड भी होते हैं। अब ये मेटलॉइड क्या होते हैं, मेटल क्या होते हैं, नॉन मेटल क्या होते हैं, ये सब बातें तो हम समझेंगे ही। बट उन पीरियोडिक टेबल में से भी अगर मैं कहूँ ना तो कम से कम ट्वेंटी टू थर्टी एलिमेंट्स जो स्टार्टिंग के हैं हमारे, वो हमें ना बिल्कुल अच्छे से लर्न होने चाहिए, तभी हम उन एलिमेंट्स की कॉन्फ़िगरेशंस को, उनको डिफरेंस करना समझ पाएंगे कि इनमें से कौन से मेटल है, कौन से नॉन मेटल। हमारी क्लास टेंथ के स्टैंडर्ड के हिसाब से अगर हमें थर्टी एलिमेंट्स तक टेबल लर्न है तो हमारा इजीली क्वेश्चन जो है ना उसको हम अप्रोच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात हमें सबसे पहले याद रखनी है। पहले हाइड्रोजन होता है, फिर helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ठीक है ना। थर्टी तक तो एटलीस्ट हमें याद होनी ही चाहिए ये टेबल। इसको जाओ अपने घर बैठ के पहले याद करो ढंग से, उसके बाद फिर हम समझ पाएंगे कि भाई हमारे मेटल और नॉन मेटल को हमें डिफ्रेंशिएट कैसे करना है। क्योंकि बच्चों क्या है ना कि जब हम रिएक्शंस पढ़ेंगे ना तो रिएक्शंस में फिर ये एटलीस्ट स्टार्टिंग के जो मेटल नॉन मेटल हैं इन्हीं को यूज़ करते हुए हमें सारी रिएक्शंस लिखनी है, सारी इक्वेशंस लिखनी है। तो अगर हमें ये याद नहीं होंगे तो फिर हमें डिफ़िकल्टी आएगी, है ना। तो पहले हम इनको डिफरेंसेस अब समझते हैं कि क्या मेटल होते हैं, क्या नॉन मेटल, कुछ properties सामने रख रहे हैं और उन properties के बेसिस पे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे इनमें, ठीक है। तो सबसे पहला जो पॉइंट है हमारा कि मेटल क्या होते हैं, राइट। तो पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंस हम करेंगे किससे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन से हम इनको डिफर करेंगे। वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है बच्चों, जो भी हमारा मेटल है उसके जब हम इलेक्ट्रॉन, मेटल या नॉन मेटल जो भी है एलिमेंट, उसकी जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो आखिरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको हम क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जैसे कि देखो जब भी हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी हो ना बच्चों, तो पहली शेल में हम दो इलेक्ट्रॉन डालते हैं, दूसरी शेल में आठ, फिर उसके बाद जो थर्ड सेल आएगी उसमें फिर से आठ इलेक्ट्रॉन डालते हैं, फिर नेक्स्ट में फिर से एटीन इलेक्ट्रॉन। तो इस तरीके से हमारी सीक्वेंस से हमें इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना होता है इन वेरियस ऑर्बिट्स, ठीक है। अब बात ये आती है, मतलब इस पैटर्न को फॉलो करते हुए हमें चलना है। अब एलिमेंट का जो हमें एटॉमिक नंबर है वो पता होना चाहिए, फिर उस एटॉमिक नंबर के हिसाब से हम उसकी कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं और कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद हम बता सकते हैं कि मेटल है कि नॉन मेटल, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर तुम्हें कहती हूँ बच्चों मैंने ले लिया सोडियम, तो अब हमें ये पता होना चाहिए कि जो सोडियम है उसका एटॉमिक नंबर कितना है। अभी मैंने बताया भी था ना बोल के, सारे एलिमेंट्स बताए थे, एटलीस्ट ट्वेंटी थर्टी तक याद रखो बच्चों, ठीक है।
तो सोडियम हमारा कौन से नंबर पे आता है, हमारा एटॉमिक नंबर क्या है सोडियम का, 11 है, ठीक है। सोडियम का एटॉमिक नंबर हमारा 11 है, तो मैं उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखती हूँ, तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन मैं लिखूंगी बच्चों 2 8। भाई पहली शेल में आ गई 2 इलेक्ट्रॉन, दूसरी में कितने आएंगे 8 इलेक्ट्रॉन, और थर्ड शेल में 10 कंप्लीट हो चुके तो थर्ड में बचेगा सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ हमारा एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है बच्चों, एक इलेक्ट्रॉन है। वैलेंस शेल का मतलब क्या होता है, जो ये लास्ट वाली शेल है, आखिरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आए, that is called valence electron, ठीक है। अच्छा, अब मैं लिखती हूँ फिर से कोई एलिमेंट रैंडमली उठा लेती हूँ। क्या बोलती हूँ मैं, मैं कहती हूँ कि मैंने ले लिया नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन समझ में आई बात, कौन से नंबर पे है, नाइट्रोजन आता है मैम हमारा सेवन्थ नंबर पे आता है, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर कितना है, 7। तो नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से देखो पहली शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन, दूसरी में कितने आ जाएंगे भाई, 5 बचे हैं तो 5 ही आएंगे, टोटली 7 इलेक्ट्रॉन्स है इसके पास, है ना। तो यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन और 5 इलेक्ट्रॉन। आखिरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आए हमारे पास, यहाँ पे 5 इलेक्ट्रॉन, इसकी को हम आखिरी शेल को ही क्या बोल रहे हैं, वैलेंस शेल बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारे 5 इलेक्ट्रॉन है इसकी वैलेंस शेल में। ऐसे ही बच्चों हमने लिखा यहाँ पे कार्बन, कार्बन का एटॉमिक नंबर जो है हमारा वो क्या है, 6 है। तो पहली शेल में क्या लिखेंगे, 2 इलेक्ट्रॉन है और दूसरी में कितने हैं, 4 इलेक्ट्रॉन। तो वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आए, 4 इलेक्ट्रॉन्स आए, ठीक है। ऐसे ही मैं यहाँ पे लिख देती हूँ क्या, एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम आता है 13 नंबर पे, 13 इलेक्ट्रॉन डालने हैं तुम्हें। तो पहली शेल में 2 इलेक्ट्रॉन, दूसरी में 8 इलेक्ट्रॉन, तीसरी में 3 इलेक्ट्रॉन्स आ गए, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हो गए बच्चों, 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं, ठीक है। अब डेफिनेशन जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन से डिफरेंस करने वाली बात है, तो उसमें हम ये कहेंगे बच्चों कि जो हमारे metals होते हैं उनकी वैलेंस शेल में 1, 2 या 3 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मैं क्या कहूँगी यहाँ पे, इसको हटा देती हूँ, मैं यहाँ पे लिखती हूँ कि metals वो होते हैं हैव 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन्स इन वैलेंस शेल। तो इनको हम क्या बोलते हैं, मेटल बोलते हैं। मतलब आखिरी शेल में अगर 1, 2 या 3 इलेक्ट्रॉन आए तो मैं उसको मेटल बोलूंगी, ठीक है। तो बच्चों इसमें दिख रहा है एक इलेक्ट्रॉन था, तो मतलब क्या है, सोडियम हमारा क्या है, मेटल है, ठीक है। यहाँ पे देखो आखिरी शेल में 3 इलेक्ट्रॉन थे एल्यूमिनियम के, तो यहाँ पे मैं क्या कहूँगी, एल्यूमिनियम जो है वो क्या है, मेटल है, ठीक है। चलो समझ में आई बात। अब नॉन मेटल क्या होते हैं, नॉन मेटल वो होते हैं बच्चों which have 4, 5, 6 और seven electrons in valence shell, ठीक है। जिनकी वैलेंस शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे बच्चों, फोर फाइव सिक्स सेवन इलेक्ट्रॉन्स, अगर कोई कुछ भी इनमें से नंबर है तो वो हमारा क्या बोला जाएगा, नॉन मेटल बोला जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या कहूँगी, जो मैंने एग्जांपल्स लिए उसमें से नाइट्रोजन हमारा कहाँ पे आएगा, नॉन मेटल में आएगा, कार्बन हमारा कहाँ पे आएगा, नॉन मेटल में आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। कोई भी, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तुम बना के देख सकते हो ना। जैसे मैंने कहा मान लो मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम कौन से नंबर पे आता है बच्चों, बारह नंबर पे, है ना। तो बारह इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल होंगे, पहली शेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरी में होते हैं आठ इलेक्ट्रॉन, और तीसरी में कितने आएंगे, मैग्नीशियम के पास दो ही बचे तो दो आएंगे। अब आखिरी शेल में अगर दो इलेक्ट्रॉन आए तो उसको क्या बोलना पड़ेगा, फिर मेटल बोलना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपल पॉइंट ऑफ डिफरेंस है कि अगर valence electron one two three then metal, valence electron four five six seven then non metal, ठीक है। ओके, अब चलते हैं हम नेक्स्ट डिफरेंस पर। नेक्स्ट जो है बच्चों वो है हमारा फिजिकल स्टेट। अब मेटल देखो क्या-क्या होते हैं, जो भी हम ज्वेलरी पहन रहे हैं, घर पे जो हमारे बर्तन होते हैं, है ना, तो वो वहाँ पे बहुत सारे हमने metals देखे हैं। जैसे एल्यूमिनियम के बर्तन हैं हमारे पास, कॉपर भी बर्तन बनाने में, यूटेंसिल्स बनाने में यूज़ होता है, है ना। गोल्ड और सिल्वर जो है इनकी ज्वेलरी बना रहे होते हैं, तो ये सब क्या है, metals हैं। उसके अलावा सोडियम, मैग्नीशियम, ये सब भी क्या है, मेटल हैं, ठीक है। तो metals तो हैं, तो उनकी एक जनरल प्रॉपर्टी जब हम समझेंगे ना तो तुम्हें अपने माइंड में वो चीज़ें लेके चलनी है कि भाई मेटल जो हम ज्वेलरी पहन रहे हैं वो मेटल है, जो हमारे घर पे बर्तन रखे हैं वो मेटल के हैं। तो उनसे जब रिलेट करोगे तो उन properties को ईजिली अपने माइंड में ना उसको तुम ग्रेस्प कर पाओगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फिजिकल स्टेट, जो metals हमारे होते हैं वो जनरली हमारे सॉलिड स्टेट में होते हैं, है ना। जो हमारे metals हैं वो कौन सी स्टेट में होते हैं बच्चों, याद रखोगे सॉलिड। भाई जो गोल्ड है, सिल्वर है, एल्यूमिनियम है, कॉपर है, सब क्या है, सॉलिड स्टेट में ही एग्जिस्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या कहूँगी फिजिकल स्टेट में बच्चों, मैं यहाँ पे कहती हूँ कि जो फिजिकल स्टेट होती है मेटल की वो जनरली क्या होती हैं, सॉलिड स्टेट होती है, सॉलिड फॉर्म में वो एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। एक्सेप्शन आते हैं, एक्सेप्शन तो हर जगह है। अगर मैं कहूँ यहाँ पे एक्सेप्शन क्या हो सकता है, तो एक्सेप्शन बच्चों हमें पता होना चाहिए, जो हमारा मरकरी होता है, क्या होता है मरकरी, वो हमारा लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है, जो कि हमारा एक मेटल ही है। तो एक्सेप्शंस तो हर जगह हैं, वो तो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा हमें, but most of the solids जो हैं, मोस्ट ऑफ द जो metals हैं वो सॉलिड ही होते हैं, ठीक है। एक्सेप्शन में मरकरी भी ले सकते हो, दूसरा हम गैलियम भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी सॉफ्ट होता है, उस वो भी अपनी हथेली पे भी अगर हमने रख दिया ना तो भी वो मेल्ट हो जाता है, राइट। तो ये जो है एक्सेप्शन हर जगह आती है, बट जो मेजर हमारे जो चीज़ें हैं, जो मेजर हमारी फॉलो हो रही है, उस बात की हम यहाँ पे डिफरेंसेस कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे नॉन मेटल की बात करते हैं बच्चों, तो देखो नॉन मेटल जो हैं, वैसे भी Non-Metals बहुत कम हैं, बाईस नॉन मेटल ही प्रेजेंट है पूरी पीरियोडिक टेबल के अंदर। उनमें से भी देखो ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, ये तो गैस की फॉर्म में ही एग्जिस्ट करते हैं। कुछ जो ब्रोमीन है वो क्या है, नॉन मेटल है, बट वो लिक्विड की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। बाकी कुछ थोड़ा बहुत हमें सॉलिड फॉर्म में भी दिखाई दे सकते हैं। तो जो हमारे Non-Metals हैं वो क्या है, सॉलिड फॉर्म में भी एग्जिस्ट करते हैं, लिक्विड फॉर्म में भी एग्जिस्ट करते हैं और गैसेस की फॉर्म में भी एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपली लिखूँगी कि जो हमारे सॉलिड्स हैं वो गैस भी हो सकते हैं, वो सॉलिड भी हो सकते हैं और वो लिक्विड स्टेट में भी एग्जिस्ट करते हैं बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट ऑफ डिफरेंस हमें करना है किसके बेसिस पे, लस्चर। लस्चर क्या होता है मैम ये तो बताओ। लस्चर का मतलब होता है शाइन, चमक। जब किसी चीज़ में ना कोई चमक होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, लस्चर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मीनिंग भी लिख देती हूँ कि लस्चर का मीनिंग है बच्चों यहाँ पे शाइन। तो शाइन का मतलब क्या है, तुम्हें ध्यान रखना है कि जो हमारे metals हैं उनमें शाइन होती है, डेफिनेटली होती है। सारे बर्तन चमकते ही तो रहते हैं, ज्वेलरी पहनते हो क्यों, चमकने के लिए ही पहनते हो ना, तुम भी चमक जाओ उनके साथ साथ। तो जो metals होते हैं वो क्या होते हैं, चमकते हैं, शाइन उनमें प्रेजेंट होती है, लस्चर होता है उनमें, ठीक है। तो हम यहाँ यहाँ पे क्या लिखेंगे कि metals are metals are lustrous. जो मेटल है वो कैसे होते हैं नेचर में, लस्चरस होते हैं, ठीक है। उसके बाद नॉन मेटल कैसे होते हैं, पहली बात तो ये नॉन मेटल गैस की फॉर्म में है कुछ, तो कुछ लिक्विड के फॉर्म में, कुछ थोड़ा बहुत सॉलिड के फॉर्म में, तो लस्चर नहीं होती Non-Metals में, वो ब्रिटल भी होते हैं, बहुत आराम से टूट भी जाते हैं। तो मतलब नॉन मेटल को अज्यूम करो ना तो अपने माइंड में ये लेके चलो, जैसे कि एक मैं बड़े से पत्थर की बात कर रही हूँ, उसको उसमें क्या चमक होगी, है ना, जैसे प्रॉपर मिट्टी वाला जो एक बड़ा सा डला ले लिया तुमने मिट्टी का, इस तरीके से लेके चलो। तो यहाँ पर मैं क्या कहती हूँ कि जो Non-Metals हैं ना बच्चों, उनमें कोई लस्चर नहीं होती, तो non metals are non lustrous. Simply क्या लिखूंगी, नॉन लस्चरस होते हैं हमारे non metals, but exception is everywhere. जो भी हमारे पास, अगर मैं बात करूं किसकी, डायमंड की, तो डायमंड हमारा क्या है, एक फॉर्म ऑफ कार्बन है, एलोट्रोप है कार्बन का, और जो डायमंड है उसमें तो भरपूर चमक होती है, भरपूर उसमें लस्चर होता है, ठीक है। तो मैं क्या कहूँगी कि यहाँ पर भी आ गया एक एक्सेप्शन लिख सकती हूँ क्या, कि भाई जो हमारा ये क्या है, डायमंड होता है, वो हमारा क्या है, इसमें लस्चर होती है, तो उसको नहीं बोल सकते हो तुम कि ये तो लस्चरस नहीं है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं हार्डनेस। खुद ही बता दोगे भाई मेटल तो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, डेफिनेटली हार्ड होते हैं, तभी तो उनको हम यूज़ कर पा रहे हैं इतना आराम से। मेटल के बर्तन हैं, ऐसा तो है नहीं वो सॉफ्ट सी कोई चीज़ होती है, वरना तो गर्म करने लगोगे तो पता चले पानी गर्म होने से पहले तुम्हारा जो बर्तन है वही पिघल गया है ना, ऐसा तो नहीं होता। तो काफ़ी हार्ड होते हैं मेटल नेचर के अंदर, और जो Non-Metals होते हैं वो तो गैसेस की फॉर्म में है, ये इतने हार्ड नहीं होते। और फिर उसमें भी वही एक्सेप्शन आ जाएगा कि डायमंड तो काफ़ी हार्ड है, काफ़ी क्या डायमंड तो हार्डेस्ट नॉन सब्सटेंस ही कंसिडर की जाती है, है ना। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, जो Non-Metals हैं वो जनरली क्या कहेंगे हम, Non-metals जो होते हैं वो क्या होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। सीधा लिखती हूँ क्या, सॉफ्ट। बट एक्सेप्शन फिर इसमें क्या फिर से चला जाएगा, डायमंड। डायमंड यहाँ पे एक्सेप्शन का काम करेगा क्योंकि डायमंड हार्डेस्ट सब्सटेंस है नॉन सब्सटेंस में, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं मेटल। मेटल की हार्डनेस की बात करें तो metals जो हैं वो जनरली हार्ड होते हैं। हम मैं यहाँ पे ये नहीं लिख सकती कि हर एक मेटल हार्ड होता है। जनरली वो metals जो होते हैं ना हमारे, वो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। इतनी आराम से तुम उनको ना मेल्ट वेल्ट नहीं कर सकते, उनका हाई मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट होता है। अब जो metals होते हैं ना वो हार्ड तो हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे ही metals हार्ड हैं। अब तुम खुद से सोच के देखो, मरकरी तो लिक्विड फॉर्म में है तो उसकी क्या हार्डनेस बताओगे तुम। उसके अलावा भी सोडियम और पोटेशियम ऐसे metals होते हैं जो काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, उनको तो चाकू से ही काट सकते हो तुम ईजिली, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कहूँगी कि जो metals हैं वो जनरली हार्ड होते हैं, maximum number of metals hard होते हैं, बट एक्सेप्शन इज़ एवरीवेयर। तो जो हमारे सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, मरकरी हो गया, ये हमारे थोड़े हार्ड में हम उसको कैटेगराइज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Next point of difference is density. तो डेंसिटी का मतलब तो हम पढ़ते आ रहे हैं, जो चीज़ में पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है वहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा हो जाती है, सॉलिड की डेंसिटी ज़्यादा होती है, फिर लिक्विड की होती है, और सबसे कम डेंसिटी गैसेस की होती है। तो तुम ये बताओ, जब हम कह रहे हैं कि मेटल हार्ड हैं, मेटल हार्ड हैं, मेटल सॉलिड्स हैं, तो उनकी डेंसिटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो मैं क्या लिखूंगी कि जो metals हैं ना उनकी हाई डेंसिटी होती है। जो metals हैं उनकी डेंसिटी क्या होती है, हाई डेंसिटी उनकी होती है, ठीक है। जो Non-Metals होते हैं उनकी डेंसिटी इतनी हाई नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती डेंसिटी हाई? क्योंकि भाई देखो गैसेस की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, है ना। ब्रोमीन हमारा लिक्विड है, हाँ सॉलिड की फॉर्म में है तो भी उनके बीच में पार्टिकल्स में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन metals के जितना नहीं होता है, तो वो एज कंपेरेटिवली हम यही बोलेंगे कि उनकी डेंसिटी इतनी हाई नहीं होती। अब डायमंड हार्ड सब्सटेंस है तो डेफिनेटली उसकी डेंसिटी भी हाई होगी, है ना, तो वो एक अलग बात हो जाती है। बट मैक्सिमम जगह जो हमारा बेसिस जो है डिफरेंस, बेसिस ऑफ डिफरेंस जो हम बात करें तो वो यही है कि जो Non-Metals हैं वो इतने हार्ड, इतनी हाई डेंसिटी के नहीं होते, बट metals हार्ड होते हैं, हाई डेंसिटी के होते हैं, उनमें चमक होती है, उनमें एक दो तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और Non-Metals में चार पाँच छः सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। ये बातें हमें ध्यान रखनी है, सारे पॉइंट्स को समझ लेंगे, ठीक है ना। अच्छा आगे चलते हैं, अब आगे डिफरेंस देखेंगे मैलिएबिलिटी। ये क्या आ गया, मैलिएबिलिटी क्या होता है? तो बच्चों ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। अगर हम ज़ोर ज़ोर से किसी चीज़ को पीटते हैं, मेटल का को अगर हम ज़ोर ज़ोर से पीटें तो क्या होगा, वो जो मेटल है वो एक पतली सी शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। देखा भी है हमने, मेटल की पतली पतली शीट बनते हुए देखी है? मेटल अपने आसपास हम इतना जगह दे, देखते हैं, लोहे की चीज़ है वो शीट की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। आयरन को ईजिली तुम आयरन की पाइप्स भी बना सकते हो, आयरन की रोड्स भी बना सकते हो, है ना, आयरन को एक शीट की फॉर्म में भी बना सकते हो। और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम फॉइल में तो तुम खाना अपना रैप करके लेके आ जाते हो ना टिफिन बॉक्स में, तो क्या है वहाँ पे कि जो हमारा आयरन होता है या फिर एल्यूमिनियम है या गोल्ड है, जो भी है, उन सब metals की ये प्रॉपर्टी होती है कि उनको पीट पीट के पीट पीट के तुम पतली सी शीट बना सकते हो, है ना। और अच्छा एग्जाम्पल और इसकी मैलिएबिलिटी वाली प्रॉपर्टी का एग्जाम्पल देखना है ना, तो देखो जब तुम स्वीट्स खाते हो, मिठाइयाँ खाते हो ना, तो उसके ऊपर लगा होता है सिल्वर का वर्क पूरा, है ना। वो जो सिल्वर होता है वो देखो कितनी पतली शीट बना के वो सिल्वर उसके ऊपर लगाया गया होगा, है ना। तो यहाँ पे हमें क्या समझ में आया कि जब मेटल को हम बीट करते हैं, पीटते हैं जोर जोर से जोर जोर से, तो फिर क्या होगा कि वो पतली सी शीट में कन्वर्ट हो जाता है। इसी प्रॉपर्टी को बच्चों क्या बोला जाता है, मैलिएबिलिटी बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस प्रॉपर्टी को पहले डिफाइन कर दूं, क्या बोलूँगी इसको कि tendency to convert, tendency to convert into thin sheets, into thin sheet, जो थिन शीट में कन्वर्ट होने की जो प्रॉपर्टी है वो अब अपने आप नहीं हो जाएगी, बीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो when beaten, इसके आगे हम ऐड कर देंगे when beaten और हैमर्ड, है ना। तो हम उसको बीट करेंगे या हैमर्ड हथौड़े से जोर जोर से, तब उसके बाद ये चीज़ होने वाली है, ठीक है, ध्यान रखना। अब मैलिएबिलिटी, तो metals मैलिएबल होते हैं, हाँ भाई होते हैं। अभी और मैं क्या बता रही थी, इतने एग्जाम्पल्स तो मैंने दिए, तो मैं क्या कहूँगी कि येस metals जो होते हैं, metals are malleable, metals are malleable, ठीक है। जो metals हैं वो हमारे <clears throat> क्या होते हैं, <clears throat> सॉरी बच्चों, तो यहाँ पे जो metals होते हैं वो क्या होते हैं, नेचर में मैलिएबल होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं यहाँ पे नॉन मेटल। नॉन मेटल को मैंने कैसे बताया, देखो कुछ तो गैसेज हैं ही, अब कुछ सॉलिड भी हैं अगर, तो उनका भी नेचर ऐसा है ना कि मैंने बोला जैसे पत्थर हो तो पत्थर को अगर पीटोगे तो उस तरीके का नेचर है, you know, उसमें मतलब हार्डनेस नहीं होती। तो इसी तरीके की कोई चीज़ अज्यूम अपने माइंड में कर लो कि वो नॉन मेटल है। तो नॉन मेटल को जब तुम बीट करोगे तो कोई पतली शीट नहीं बनती, वो पत्थर है मान लो, पत्थर को तोड़ोगे उसको बीट करोगे तो टुकड़ों में टूट जाएगा, है ना। तो उसमें कोई मैलिएबिलिटी की प्रॉपर्टी तो नहीं हुई ना, उसको पतली शीट तो नहीं बन गई ना उसकी। तो ये जो है हमारे Non-Metals वो नेचर में कैसे होते हैं, नॉन मैलिएबल होते हैं। कैसे होते हैं नेचर में, नॉन मैलिएबल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बच्चों डक्टिलिटी की। डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है, डक्टिलिटी का मतलब ये होता है कि फिर से हम मेटल को पीटने वाले हैं या नॉन मेटल को, और उसको पीट पीट के हमने अब की बार शीट नहीं बनाई, अब की बार उसको बना दिया पतली सी वायर। तो इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं, डक्टिलिटी बोलते हैं, ठीक है। डक्टिलिटी को मैं क्या बोलूँगी, टेंडेंसी टू कन्वर्ट या थिन वायर, है ना, tendency To convert into thin wire, into thin wire, ठीक है। थिन वायर में कन्वर्ट होने वाली जो प्रॉपर्टी है ना बच्चों, उसको हम क्या बोलते हैं, डक्टिलिटी बोलते हैं। तो मेटल की तो वायर होती है डेफिनेटली, जो हमारे जो वायर्स हैं इलेक्ट्रिक वायर्स, उसमें कॉपर का हम यूज़ करते हैं। तो जो वायर प्रेजेंट है वो कहाँ पे यूज़ हो रही है, जो मतलब यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है, डक्टिलिटी। गोल्ड की ज्वेलरी देखते हो, सिल्वर की, तो उसमें कितने बारीक बारीक वायर्स के थ्रू वर्क किया जा सकता है ना। जो भी हमारी पतली पतली वायर्स हैं उनको आप बना के और नए नए डिज़ाइंस बन सकते हैं। तो ये प्रॉपर्टी मेटल के अंदर एग्जिस्ट करती है। तो metals जो हैं वो क्या होते हैं, metals are metals are ductile in nature. जो मेटल हैं हमारे वो नेचर में कैसे होते हैं, डक्टाइल होते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं बात करती हूँ नॉन मेटल की। तो नॉन मेटल की वायर नहीं बन सकती है, उनको हम, उनका नेचर डक्टाइल नहीं होता है, ठीक है। तो मैं क्या लिखूँगी, non metals are non ductile, non metals are non ductile. ये हमारे कैसे होते हैं नेचर में, नॉन डक्टाइल होते हैं, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट आएंगे हम ब्रिटलनेस पर। ब्रिटलनेस का मतलब क्या है, मैंने ज़ोर से उसको बीट किया, हथौड़े से मारा और वो टुकड़ों में बिखर गई कोई चीज़, है ना, उसको मैं क्या बोलूँगी, ब्रिटलनेस की प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगी, प्रॉपर्टी ऑफ, यहाँ पे मैं इसको लिख देती हूँ, डिफाइन कर देती हूँ ब्रिटलनेस का मतलब क्या है। तो यहाँ पे क्या लिखूँगी, property of breaking, property of breaking into pieces, into pieces on hammering, टुकड़ों में टूट जाना। तो metals को क्या ब्रिटल होते हैं, मेटल को तो पीटते हैं, या तो थिन शीट बना सकते हो या तो थिन वायर बना सकते हो। metals या तो मैलिएबल होते हैं या डक्टाइल, ये दोनों प्रॉपर्टी तो होती है उनमें, लेकिन वो टुकड़ों में नहीं टूटते। ऐसा नहीं है तुमने बड़ा सा एक लोहे का कुछ था हमारे पास सामान, उस पर हम जोर जोर से पीटेंगे तो वो लोहे के टुकड़े टुकड़े बिखर गई इधर उधर, ऐसा तो नहीं होता ना। तो metals जो हैं वो हमारे क्या होते हैं, नॉट ब्रिटल, ठीक है, नॉट ब्रिटल इन नेचर. जो हमारे metals हैं वो नेचर में बिल्कुल भी ब्रिटल नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये बात हम याद रखेंगे। और non metals तो डेफिनेटली ब्रिटल होते हैं, तो लिखूंगी सीधा यहाँ पे non metals are brittle in nature, क्योंकि इनको तो मारोगे ना तो टुकड़ों में ही टूट जाते हैं ये, तो आर ब्रिटल इन नेचर, ठीक है। Next point of difference is conducting. Electricity conduct करेंगे या नहीं, हीट को कंडक्ट करेंगे या नहीं, तो तुम खुद बता सकते हो। metals अपने घर पे प्रेजेंट होते हैं, मेटल के ही जो बर्तन हैं हम किचन में यूज़ कर रहे होते हैं, एल्यूमिनियम के, ठीक है। या फिर अगर हम देखें कोई भी मेटल है, मान लो जो अगर हम अलोइज स्टील वगैरह भी बोले तो है तो अलोय, लेकिन वो भी बना तो किससे है, मेटल से ही, कहीं ना कहीं उसमें मेटल का ही ज़्यादा परसेंटेज प्रेजेंट होता है, है ना। तो जो metals होते हैं वो हीट को अपने अंदर से पास करा लेते हैं डेफिनेटली, तभी तो ऐसा है ना तुम पानी खाना सब बना लेते हो मेटल के बर्तन में, अदरवाइज़ तो पता चले वो तो अपने अंदर से हीट पास ही नहीं करेंगे तो खाना बनेगा कैसे, है ना। तो मेटल जो है उसमें से हीट भी पास हो जाती है, मेटल में से इलेक्ट्रिसिटी, जो वायर्स हैं उसमें मेटल ही तो प्रेजेंट है, कॉपर प्रेजेंट होता है। वैसे तो पता है अगर हम बात करें कंडक्टिंग नेचर, यहाँ पे कंडक्टिविटी की बात कर रहे हैं तो सिल्वर जो है वो बेस्ट कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, बट सिल्वर की वायर्स तो नहीं बना सकते ना, सिल्वर कॉस्टली है। सिल्वर की वायर बनाएंगे तो घर पे जो हमारी बिजली की तारें हैं इन्हीं की ही चोरी होने लग जाएगी, है ना। तो कॉपर जो है वो भी अच्छा कंडक्टर है, तो हम उसका यूज़ करते हैं instead of using silver as a silver as a conducting material, है ना, क्योंकि सिल्वर कॉस्टली भी है, लेस अमाउंट में प्रेजेंट है, लेस क्वांटिटी में नेचर में प्रेजेंट है, तो इस वजह से। अच्छा, अब उसके बाद हम बात करते हैं कंडक्टिंग नेचर में, तो हम क्या बोलेंगे, जो मैटर्स हैं वो क्या होते हैं, कंडक्टर होते हैं। कंडक्टर तो होते ही हैं, बट कैसे, गुड कंडक्टर होते हैं। तो good conductor of heat and electricity, heat and electricity के गुड कंडक्टर होते हैं हमारे जो metals होते हैं वो, ठीक है। ऐसे ही हम बात करते हैं जो Non-Metals होते हैं वो क्या लिखेंगे, they are not good conductor, they are not good conductor of heat and electricity, वो हमारे हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर नहीं होते हैं इतने अच्छे, ठीक है। डायमंड भी अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं करता है। हाँ, बट एक और जो कार्बन का एलोट्रोप होता है जिसको कि क्या बोला जाता है, ग्रेफाइट, हम याद रख सकते हैं जो ग्रेफाइट है वो हमारा नॉन मेटल है, डेफिनेटली कार्बन का एलोट्रोप है तो नॉन मेटल होगा, बट जो ग्रेफाइट होता है ना उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है, ठीक है। ग्रेफाइट जो है इसमें एज एन एक्सेप्शन लिख सकते हैं कि जो ग्रेफाइट है वो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास करता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है बच्चों सोना सोनोरिटी। सोनोरिटी का मतलब होता है कि जब हम क्या करें, ज़ोर से बीट करें किसी मेटल के सरफेस को तो टन की आवाज़ आती है। ऐसे ही होता है ना, जब मेटल के सरफेस को बीट किया जाता है किसी भी दूसरे हैमर से या किसी भी चीज़ से तो टन से ज़ोर की आवाज़ आती है ना। तो ये जो आवाज़ है, इसी आवाज़ निकालने वाली प्रॉपर्टी को ही हम क्या बोल रहे हैं, सोनोरिटी बोल रहे हैं, ठीक है। तो जो metals हैं वो क्या करते हैं, साउंड प्रोड्यूस करते हैं, और जो हमारे Non-Metals हैं वो हिट करने पे साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं। इसी में हमारा एक और डिफरेंस हो गया। क्या बोलेंगे कि जो मेटल हैं, सोनोरिटी क्या बोलेंगे, डिफाइन कर दे पहले इसको। तो सोनोरिटी का मतलब होता है बच्चों property of property of making sound ऑन हीटिंग, उसको हीट करने पे अगर किसी चीज़ को साउंड प्रोड्यूस होती है तो हम क्या बोल रहे हैं उसको, सोनोरिटी बोल रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये भी बोलेंगे भाई मेटल तो सोनोरस होते हैं, तो metals are sonorous. जो मेटल होते हैं वो नेचर में कैसे होते हैं, सोनोरस। और जो हमारे Non-Metals हैं वो नेचर में कैसे होते हैं, नॉन सोनोरस होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं, नॉन सोनोरस होते हैं, राइट। नेक्स्ट है हमारा एटोमिसिटी। एटोमिसिटी का मतलब होता है बच्चों कितने नंबर ऑफ एटम्स कंबाइन करके यहाँ पे किसी भी फॉर्म वो एग्जिस्ट कर रहा है, वो एलिमेंट जो है वो उसकी एटोमिसिटी कितनी है। जैसे कि मैं कहूँ सोडियम, तो ये ना ये बात याद रखने का एक सिंपल तरीका है, जैसे तुम एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते हो तो वहाँ से दिखेगा तुम्हें। अगर तुम्हें कभी लिखना है सोडियम तो तुमने हमेशा ऐसे लिखा होगा एन ए, है ना। अगर तुम्हें कभी लिखना है कॉपर तो हमेशा ऐसा लिखा होगा कॉपर। अगर कभी लिखना है आयरन तो ऐसे लिखती हूँ आयरन। अगर कभी लिखना है सिल्वर तो एजी लिखती हूँ। अगर कभी लिखना है गोल्ड तो एयू लिखती हूँ। मतलब क्या है, मेटल को इसी सिंगल एटम की फॉर्म में ही लिखा जाता है। मेटल की क्रिस्टल्स होती हैं तो वहाँ पे कोई फॉर्मूला नहीं होता उसका, पूरा बस क्रिस्टल लैटिस की प्रेजेंस में, जिसमें एक एक एटम इंडिविजुअली इस तरीके से प्रेजेंट होता है। तो जो metals हैं वो इसी फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, एक एक एटम एक एक एटम इसी फॉर्म में लिख के हम रिएक्ट कर रहे होते हैं, रिएक्ट रिएक्शंस दिखा रहे होते हैं, ठीक है। तो ये इसी फॉर्म में एक ही एटम की फॉर्म में हम रिप्रेजेंट इनको करते हैं, तो इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, इनका नेचर कैसा होता है, मोनो, इनका जो नेचर होता है वो कैसा होता है, मोनो एटॉमिक होता है, ठीक है, क्योंकि एक ही एटम साथ में यहाँ पे इसी फॉर्म में एक एक एटम के फॉर्म में ही ये रिप्रेजेंट किए जाते हैं, प्रेजेंट हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर हम नॉन मेटल की बात करें, अब नॉन मेटल कौन से थे मैम, तो सोचो ना कौन से थे, जो हमारा ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, वो सब क्या है, ये सब हमारे नॉन मेटल। अच्छा एक एक्सेप्शन ध्यान रखना, हाइड्रोजन की अगर मैं बात करूँ ना बच्चों, तो हाइड्रोजन के वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन ही एक होता है। बट जो हाइड्रोजन है ना वो हम नॉन मेटल की कैटेगरी में ही उसको डाल देते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजन एज एन एक्सेप्शन हम याद रख सकते हैं इस चीज़ को। उसके अलावा देखो तुम हाइड्रोजन कैसे एग्जिस्ट करता है, H two, N two, oxygen क्या होता है ओ टू, ओजोन क्या होता है ओ थ्री, ठीक है। फॉस्फोरस कैसे एग्जिस्ट करता है पी फोर, सल्फर कैसे एग्जिस्ट करता है एसिड। तो ये हमारे क्या होते हैं नेचर में पॉली एटॉमिक होते हैं, या तो दो एटम या तीन एटम या तीन से ज़्यादा एटम इस तरीके से एग्जिस्ट करते हैं, इस तरीके से इनकी फॉर्म्स होती है। तो हम इनको क्या बोलते हैं, ये नेचर में हमारे कैसे हैं, पॉली एटॉमिक नेचर के हैं। कैसे हैं नेचर में बच्चों, ये पॉली एटॉमिक हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं nature of oxide. Nature of oxide का मतलब क्या है, मतलब ऑक्सीजन के साथ ही जब रिएक्ट करेंगे तो क्या होने वाला है, है ना। तो बच्चों मैंने यहाँ पे लिखा है सोडियम और ऑक्सीजन।
इन दोनों ने जब कंबाइन किया तो क्या फॉर्म किया, एन ई टू ओ, ठीक है। चलो ये तो कर लिया, बट एक रिएक्शन हमने पढ़ी हुई है, चैप्टर फर्स्ट में भी हमने पढ़ी थी। क्या पढ़ा था कि जो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, मैग्नीशियम रिबन को जब हम बर्न करते हैं तो क्या बना था, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना था। तो ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड था इसका हमने फिर एक्वस सॉल्यूशन बनाया था और इसको जब टेस्ट किया था तो नेचर कैसा आया था इसका, बेसिक नेचर। तो जो हमारे मेटल की जो ऑक्साइड्स बनती हैं इनका नेचर हमारा होता है बच्चों बेसिक नेचर होता है। मेटल ऑक्साइड्स का नेचर कैसा होता है, बेसिक नेचर होता है, मेटल की जो ऑक्साइड्स होती हैं, ठीक है। अब एक्सेप्शन तो हर जगह हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर भी मैं एज एन एक्सेप्शन ले सकती हूँ। क्या ले सकती हूँ एज एन एक्सेप्शन कि जो हमारा C R two O seven है या फिर M N two O seven है, तो इनका जो नेचर है ये भी मेटल ही है, क्रोमियम मैग्नीज ये भी क्या है, metals ही होते हैं, बट इनकी जो ऑक्साइड्स होती हैं उनका नेचर कैसा होता है, एसिडिक नेचर होता है। तो exceptions is everywhere, exceptions are everywhere, है ना, वो तो हर जगह दिखाई देंगी ही देंगी, वो तो हमें याद करते हुए साथ साथ चलना ही है, ठीक है। चलो अब आगे बात करते हैं नॉन मेटल की। तो नॉन मेटल क्या था हमारा, कार्बन, इसकी ऑक्साइड क्या हो जाएगी, सी ओ टू, है ना। तो नॉन मेटल हमारा क्या था, <clears throat> नाइट्रोजन, इसकी ऑक्साइड क्या हो जाएगी, एन ओ टू। तो ये सब हमारी जो नेचर में क्या होती हैं, <clears throat> एसिडिक नेचर की होती हैं, ठीक है। सल्फर की क्या हो जाएगी, एस ओ टू। तो इनका जो नेचर होता है वो कैसा होता है, एसिडिक। तो मेटल ऑक्साइड्स का नेचर बेसिक होता है और नॉन मेटल ऑक्साइड्स का नेचर कैसा होता है, एसिडिक नेचर होता है, ठीक है, याद रखेंगे। अब यहाँ पर भी एक्सेप्शन लिख सकते हैं, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं भाई, बिल्कुल लिख सकते हो तुम कि जो हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड है या फिर हाइड्रोजन की ऑक्साइड क्या होगी, एच टू ओ, इनका नेचर तो कैसा होता है, न्यूट्रल होता है। तो हर जगह एक्सेप्शन प्रेजेंट है डेफिनेटली। अब बात करते हैं नेचर ऑफ आयंस जब इनके बनते हैं तो क्या होगा। जैसे कि ऑक्टेट रूल हमें ये बताता है कि जब भी हमारा मेटल है या नॉन मेटल है, ठीक है, वो अपने इलेक्ट्रॉन को लॉस या गेन करता है just to complete their octet, क्योंकि ऑक्टेट बनाने के बाद स्टेबिलिटी आती है, है ना। तो जैसे कि मैं कहूँ यहाँ पे क्या, सोडियम का एग्जाम्पल लेके चलती हूँ बच्चों। तो सोडियम क्या करता है, टू एट वन, ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। अब ये अपना एक इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकाल दे तो इसके पास बचेंगे सिर्फ टू और एट इलेक्ट्रॉन्स, है ना। मतलब इसकी आखिरी शेल में फिर आठ इलेक्ट्रॉन बचने वाले हैं। तो अकॉर्डिंग टू ऑक्टेट रूल ये ऐसा चाहेगा कि कोई मेरा एक इलेक्ट्रॉन ले जाए, मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे दूं, जिससे कि मेरे ऊपर तो क्या है ऑक्टेट रूल फॉलो हो, मेरे आखिरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाए और मैं स्टेबल हो जाऊं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करता है सोडियम अपने एक इलेक्ट्रॉन को देता है, और भाई जो देने वाला होगा, जो हम डोनेट करते हैं किसी को, तो हमारे ऊपर कैसा चार्ज आता है, पॉजिटिव चार्ज आता है। और किसी से उधार लेके आओगे तो कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। सिंपली याद रहेगा ना। तो यहाँ पे सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, किसी के कोई भी लेना चाहे दे, दे देगा ये अपना इलेक्ट्रॉन, तो इसके पास फिर टू और एट इलेक्ट्रॉन बचेंगे। जब इसने एक इलेक्ट्रॉन दिया तो एक पॉजिटिव चार्ज आ गया इसके ऊपर, ठीक है।
और जब भी किसी का आयन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है तो उसका नेचर क्या बोला जाएगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिव। इलेक्ट्रो मीन्स यहाँ पे चार्ज से है और पॉजिटिव मतलब पॉजिटिव चार्ज आया है, है ना। तो यहाँ पे मैं क्या कहूँगी कि जो हमारा सोडियम है उसका नेचर कैसा हुआ, इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर हुआ, है ना। ऐसे ही मैं यहाँ पे चलो लिखती हूँ किसका, कैल्शियम का लिख लेते हैं, ठीक है। कैल्शियम कौन से नंबर पे आता है, ट्वेंटी नंबर पे आता है। कॉन्फ़िगरेशन लिखें इसकी तो ट्वेंटी नंबर पे है तो टू, फिर दूसरी शेल में आठ आ सकते हैं, फिर तीसरी शेल में आठ आ सकते हैं, अठारह कंप्लीट हो गए, ठीक है। और आखिरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, फिर टू। तो कैल्शियम के ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन इस तरीके से होंगे, पहली शेल में दो डाल सकते हैं, दूसरी में आठ, फिर आठ और फिर लास्ट में दो आ जाएंगे, ठीक है। तो कैल्शियम का ट्वेंटी एटॉमिक नंबर था इसलिए। अब कैल्शियम ये चाहता है कि कोई मेरे ये दो इलेक्ट्रॉन ले ले, जिससे कि मेरा भी ये आठ इलेक्ट्रॉन जो है ना आखिरी शेल में वो पूरे हो जाएँ, तो फिर मैं भी क्या है ऑक्टेट रूल फॉलो करूँगा और स्टेबिलिटी के साथ रहूँगा। हर एक को स्टेबिलिटी ही तो चाहिए अपनी लाइफ में। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है बच्चों, क्या होगा कि यहाँ टू एट एट कॉन्फ़िगरेशन अगर इसको बनानी है तो दो इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ेंगे, और दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो कैल्शियम के ऊपर कितना पॉजिटिव चार्ज आएगा, टू पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या समझ में आ रहा है, जो metals होते हैं ना metals, उनके आखिरी शेल में एक दो या तीन इलेक्ट्रॉन्स तो होते ही हैं, और वो उनको निकाल के अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज ले आते हैं और ऑक्टेट रूल का मजा लेते हैं फॉलो करके उसको, है ना। तो ये होता है metals के साथ, तो उनका नेचर कैसा बोला जाता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर बोला जाता है, ठीक है। ऐसे ही हम बात करें किसकी, Non-Metals की। जैसे मैंने लिख दिया नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन के साथ क्या है, पहली शेल में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरी में पाँच इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब इसके लिए क्या आसान है, ये पांच पांच इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना आसान है, या फिर ये ऐसा सोचे कि भाई मेरे को कोई तीन इलेक्ट्रॉन दे दो, बस मेरे को कोई तीन इलेक्ट्रॉन दे दो फिर मेरा ऑक्टेट पूरा हो जाएगा, मेरे ऐड कर दो, मेरे को दे दो जिससे कि पाँच प्लस तीन मेरे आठ हो जाएं बस, है ना। तो ये दूसरों से इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए। जब ये किसी से तीन इलेक्ट्रॉन लेगा तो क्या होगा, इसका टू और एट कंप्लीट हो जाएगा। अब इसी, इसने किसी से तीन इलेक्ट्रॉन अगर लिए तो मतलब बोरो किए इसने, तो इसके ऊपर कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जितने भी हमारे Non-Metals होते हैं ना, उनका नेचर हमारा कैसा होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव, और हमारे जो metals होते हैं उनका नेचर कैसा होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है। और एग्जाम्पल ले सकते हैं हम यहाँ पे फ्लोरीन का। फ्लोरीन के साथ क्या है, टू और सेवन, नाइन नंबर पे आता है ना फ्लोरीन, तो पहली शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी में सात इलेक्ट्रॉन। अब फ्लोरीन को क्या चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए आखिरी शेल में, तो आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये क्या चाहेगा कि कोई मेरे को एक इलेक्ट्रॉन, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन कोई मेरे को दे दे, है ना। तो एक इलेक्ट्रॉन किसी से लेगा तो सिंपल सी बात है, एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा इसके ऊपर और इसके पास हो जाएंगे आखिरी शेल में टू एंड एट इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब इसका नेचर कैसा हुआ, इलेक्ट्रोनेगेटिव, क्योंकि ये हमारा नेगेटिव चार्ज कैरी कर रहा है। तो यहाँ पे जो हमारे Non-Metals होते हैं ना बच्चों, उनका नेचर होता है इलेक्ट्रोनेगेटिव।
उनका नेचर कैसा होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। और जो हमारा पॉजिटिव चार्ज कैरी करते हैं, जो कि हमारे metals हैं, उनका उनका नेचर कैसा होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस थे किसमें, metals और Non-Metals में। आई होप ये सारे पॉइंट्स को ना हम ईजिली एक टेबल की फॉर्म में, एकदम टैबुलेट फॉर्म में हम इनको याद रख पाएंगे और सारे डिफरेंसेस को एकदम अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। चलो देखो क्या क्या डिफरेंसेस थे। तो ये हमारे डिफरेंसेस थे कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स में डिफरेंस होता है, फिजिकल स्टेट में भी डिफरेंस था, लस्चर मेटल में होती है, नॉन मेटल में नहीं होती, हार्डनेस मेटल में होती है, नॉन मेटल में नहीं होती, डेंसिटी मेटल की हाई है, नॉन मेटल की लो डेंसिटी है, ठीक है। उसके बाद हमने मैलिएबिलिटी देखा, मेटल है मैलिएबल, नॉन मेटल नहीं है। उसके बाद हमने देखा डक्टिलिटी मेटल में है, नॉन मेटल में नहीं है। उसके बाद हमने देखा ब्रिटलनेस, ब्रिटलनेस मेटल में नहीं है, नॉन मेटल में है ब्रिटलनेस, है ना, टुकड़ों में टूट जाता है क्योंकि। उसके बाद कंडक्टिंग नेचर मेटल का है, नॉन मेटल का नहीं है। सोनोरिटी, सोनोरिटी का मतलब है हमारा क्या, आवाज़ आना, प्रोड्यूस करना, कब, जब उसको ज़ोर से हम बीट करेंगे किसी दूसरी सब चीज़ से। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे सोनोरिटी इसमें है, मेटल में, इसमें नहीं है। एटोमिसिटी में metals are monoatomic and non metals are polyatomic. फिर हमने देखा nature of oxide, metal oxides basic होती हैं, non metal oxides acidic nature की होती हैं। और लास्ट जो हमारा पॉइंट था वो था नेचर ऑफ आयन। जो हमारा नेचर ऑफ आयन है किसका, मेटल का, वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है और नॉन मेटल के आयन्स कैसे होते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर के होते हैं, ठीक है। तो बच्चों तुम्हारा काम क्या है, सारे जो डिफरेंसेस हैं ना इनको अच्छे से हमें समझना है और याद करना है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, टिल then good bye.
Check, check it.